हेलो गाइज वेलकम टू माई यटूब चैनल गाइज आपने साइंस द्वारा बनाएगे बहुत सारे तरह तरह के मसीनों को जरूर देखा होगा लेकिन गाइज क्या आप खेतों में उज़ होने वाले तरह तरह के मसीन को देखे हैं गाइज अगर आप नहीं देखे हैं तो वीडियो को लाचता जरूर देखिए और इसे ही मसीनों को देखने के लिए गाइज बात करते हैं नमबर पांच के मल्चिंग मसीन गाइज आप इस मसीन को देख कर सोच रहे होंगा कि खेतों में पॉलिथिन क्यों लगाये जाता है गाइज आपको बता दो फॉलिथिन सब्सक्राइद से इसे दबा लिया जाता है फिर लाश्ट में दो तावे की तरह लगे हुए इस मिट्टी को चड़ा दिया जाता है और साथ में एक बीच में होल करने वाला भी लगा होता है जहां से पौधा गुरो होता है जब बात करते हैं नमबर चार की ट्रेंचर मसीन गाज इस मसीन का इस्तमाल खेतों में गहरी नाली बनाने के लिए किया जाता है जो एक ही सेप साइज में बना देती है और मिट्टी को साइज में फैकती हुए चली जाती है गाज इसमें लागे हैंडल की मज़ा से जितना गहरा चाहें आप उतना ही गहरा कर सकते हैं ये मस Skill काम है इसलिए इस चारे को मनाने के लिए मसीन को तयार किया गया है यह मसीन चारे को काट कर छोड़ती नहीं बलकि इसके छोड़े छोड़े टुकड़े करके साथ में चलने वाले टैंकर में जमा कर जाती है गाज अब बात करते हैं नमबर दो की राइस फ्लाइंटिंग मसीन गाज वैसोद किसान भाईयों को फता ही कि धान बैठाने में कितना जादा मेहनत लगता है इसी मेहनत को देखते हुए साइंस ने एक राइस फ्लाइंटिंग मसीन को त्यार किया है गाज इस मसीन में सबसे पहले धान के छोटे-छोटे बंडल मना कर रख दिये जाते हैं जिससे या मसीन इस पौधो को एक-एक करके छे लाइनों में लगाती हुई चली जाती है गाज फाइनले बात करते हैं नमबर वन की स्प्रे मसीन गाईज इस मसीन का इस्तमाल पाउधों पर दवा छिड़काओ करने के लिए किया जाता है इस मसीन में तीन U-shape के कवर लगे होते हैं जिससे दवा इधर-उधर होने के बजाए पाउधे पर बराबर तरीके से छिड़काओ हो जाए गाईज साइंस उतारा पनाएगे ये पाउध मसीन आपको कैसे लगे हैं इसे आप कमेंट में जरूर बताएए और ऐसे इंफार्मेटिव वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जै भारत दोस्तों